Good morning students, class fifth हम पढ़ेंगे चैप्टर ट्वेंटी फाइव। इससे पहले मैंने आप लोगों को नाइन चैप्टर करा दिया था, अब हम पीछे से चलेंगे ट्वेंटी फाइव चैप्टर से, ठीक है। और हमारा ट्वेंटी फाइव जो चैप्टर है वो है आर अर्थ एंड स्पेस, अर्थात हमारी पृथ्वी और अंतरिक्ष। Shivam went to attend his maternal uncle's marriage along with his mother. इसका मतलब कि शिवम जो है वो अपने मामा की जो शादी थी उसे अटेंड करने के लिए अपनी मदर के साथ, अपनी मम्मी के साथ गया। Shivam and his mother were coming back after attending the marriage. कि जब शिवम और उसकी मम्मी उसके अंकल अर्थात जो मामा है उसकी शादी अटेंड करके वापस क्या कर रहे थे, घर की ओर लौट रहे थे, ठीक है। Shivam said to his mother, तो शिवम ने अपनी मदर से कहा, we see many stars twinkling in the sky. तो शिवम ने अपनी मदर से कहा कि हम लोग अंतरिक्ष में बहुत सारे तारे चमकते हुए देखते हैं। Look there mother, the moon is also shining. उसने कहा कि देखो मम्मा कि वहाँ पर जो मून है वो भी क्या कर रहा है, शाइन कर रहा है, अर्थात चमक रहा है। Some stars are shining brightly and some are shining faintly. इसका मतलब कि देखो मम्मी कि कुछ जो स्टार्स हैं वो काफ़ी तेज चमक रहे हैं और कुछ जो स्टार्स हैं वो चमक तो रहे हैं परंतु उसमें इतना शाइन नहीं है, अर्थात वो एकदम ब्राइट नहीं है, वो स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं दे रहे, ठीक है, अर्थात धुंधलापन दिखाई दे रहा है। Where do they go during the day. अब वो पूछता है कि रात को तो तारे दिखाई देते हैं परंतु दिन के समय में ये तारे कहाँ चले जाते हैं। Tell me in detail about the moon and stars, the earth and the sun. तो शिवम ने अपनी मम्मा से बोला, अपनी मदर से, कि मुझे मून के बारे में, स्टार्स के बारे में, अर्थ के बारे में और सन के बारे में मुझे डिटेल्स में समझाओ।
Discuss and tell what have you seen in the sky, कि हम, हमें आकाश में क्या-क्या दिखाई देता है। ठीक है, तो हमें आकाश में क्या-क्या दिखाई देता है बताओ? स्टार्स है, मून है, सन, ठीक है, ये सब चीज़ें हमें स्काई में दिखाई देते हैं। Why can we not stare at the sun, ठीक है, कि इसका मतलब ये है कि जो तारे हैं वो दिन के समय हमें क्यों नहीं दिखाई देते। ठीक है, इसलिए नहीं दिखाई देते हैं क्योंकि सूर्य की जो चमक है, ठीक है, उसके सामने हमें दिन में तारे नहीं दिखाई देते हैं। तारे तो वहीं होते हैं, परंतु सूर्य की चमक के कारण हमें वो तारे दिखाई नहीं देते हैं। ठीक है, अब यहाँ से पढ़ते हैं। Mother, Shivam, the moon has no light of its own. तो शिवम की मदर बोलती है कि शिवम, जो मून है उसकी स्वयं की लाइट नहीं होती है, अर्थात मून के पास स्वयं का प्रकाश नहीं होता है। It shines because of the light of the sun. ये इसलिए चमकता है क्योंकि सूर्य की रोशनी का प्रकाश मून पर पड़ता है। तो सन की रोशनी के कारण ही चंद्रमा जो है वो क्या करता है, शाइन करता है। The stars are far away from the earth, कि जो स्टार्स हैं वो अर्थ से काफ़ी दूर स्थित हैं। सो दे लुक स्मॉलर। तो जो स्टार्स हैं, जो तारे हैं, वो हमारी पृथ्वी से काफ़ी दूर स्थित है, इसलिए वो क्या दिखाई देते हैं, हमें काफ़ी छोटे दिखाई देते हैं। ठीक है, the moon is close to our earth, और हमारा जो ये मून है, चंद्रमा है, वो पृथ्वी के काफ़ी निकट स्थित है। So it look bigger than the other stars, इसलिए चंद्रमा जो है अर्थात मून, वो हमें बड़ा दिखाई देता है। तो बात समझ में आई कि जो स्टार्स हैं वो पृथ्वी से काफ़ी दूर स्थित है, इसलिए वो छोटे दिखाई देते हैं, और जो मून है वो हमें बड़े इसलिए दिखाई देते हैं क्योंकि वो पृथ्वी के काफ़ी निकट स्थित है।
Shivam, see mother, one star among the other is shining very brightly and some stars can be seen fixed in a line, why is it so? तो शिवम अपनी मम्मा से पूछता है कि जितने भी ये तारे दिखाई दे रहे हैं उनमें से एक जो तारा है वो सबसे ज़्यादा शाइन कर रहा है, ठीक है, और कुछ जो स्टार्स हैं, जो तारे हैं, वो हमेशा एक ही जगह पर एक सीधी रेखा पर दिखाई देते हैं। ऐसा क्यों होता है? Mother, the most brightly shining star is called the pole star. ठीक है, कि इनमें से सबसे ज़्यादा जो तेज चमकने वाला जो तारा है, जो स्टार है, उसे हम क्या बोलते हैं? पोल स्टार, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं ध्रुव तारा। Which is always present in the northern direction. और जो पोल स्टार है ये हमेशा हमें नॉर्थ डायरेक्शन में ही दिखाई देता है। And the seven stars forming one group are called Saptarishi. ठीक है, कि जो ये एक लाइन में जो ये तारे दिखाई दे रहे हैं आपको, इसे हम क्या बोलते हैं? सप्तऋषि। ठीक है, Saptarishi constellation. At the night the pole star helps the travellers in determining the four directions. अब देखो, रात के समय यदि कोई आदमी ट्रेवल कर रहा है और उसे डायरेक्शन का पता करना है कि हम कौन सी डायरेक्शन में हैं, तो ऊपर हम देख सकते हैं कि जो सबसे ब्राइट जो चमक रहा है तारा, जो पोल स्टार है, ठीक है, अगर वो दिखाई दे रहा है आपको तो उसका मतलब क्या है कि हम नॉर्थ डायरेक्शन में हैं। ठीक है, और उस नॉर्थ डायरेक्शन को पता करके हम बता सकते हैं कि बाकी की जो थ्री डायरेक्शंस कौन-कौन सी है। ठीक है, तो इस पोल स्टार से हमें बाकी की जो डायरेक्शंस हैं उसका हमें मालूम पड़ जाता है। ये देखिए यहाँ पे, यह है आपका सप्तऋषि। ठीक है, one two three four five six और सेवन, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं? सप्तऋषि, मतलब सात तारों का समूह। और कॉन्स्टलेशन का मतलब पता है आपको, a group of star is called constellations. ठीक है, तो तारों के समूह को हम क्या बोलते हैं? कॉन्स्टलेशन।
Shivam insists his mother to go into space. अब शिवम जो है वो अपनी मम्मा को जोर देने लगा कि चलो हम भी स्पेस में चलते हैं, अर्थात अंतरिक्ष में चलते हैं। ठीक है। His mother tells him that an space aircraft is used to go into space. तो उसकी मदर ने उसको समझाते हुए कहा कि बेटा स्पेस में जाने से पहले हमें बहुत सारी तैयारी करनी पड़ती है और स्पेस में जाने के लिए हमें एयरक्राफ्ट की आवश्यकता पड़ती है और जाने से पहले हमें बहुत सारी तैयारी करनी पड़ती है। ठीक है। Many preparations have to be made before going space. कि स्पेस में जाने से पहले हमें बहुत सारी तैयारी करनी पड़ती है। Many astronauts from India have also gone into space. तो उसकी मदर ने बताया कि हमारे भारत से काफ़ी लोग, मतलब काफ़ी जो एस्ट्रोनॉट्स हैं वो स्पेस में गए हैं। ठीक है। They saw the earth from the space and provided information about it. तो उस, उसकी मदर ने बताया कि जो एस्ट्रोनॉट्स जो स्पेस में जाते हैं और स्पेस में जाकर वो हमें बहुत सारी जो जानकारी है हमारे अर्थ से संबंधित या हमारे स्पेस से संबंधित वो हमें देते हैं। ठीक है, कि स्पेस से हमारा अर्थ कैसे दिखाई देता है, स्पेस में क्या-क्या चीज़ें हैं, तो उन सब की जो जानकारी है वो एस्ट्रोनॉट्स हमें देते हैं। Next, directions for the teacher. To understand the shape and size is not easy for small children, so the children a globe telling them about the earth. Give them an opportunity to express their thoughts. इसका मतलब क्या है कि हमारा जो अर्थ है, ठीक है, उसकी यदि आपको साइज देखनी है और उसके बारे में आप, आपको जानकारी चाहिए तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ग्लोब की सहायता लेनी पड़ेगी। ठीक है, तो जब भी नेक्स्ट क्लासेस होगी मैं उसमें आप लोगों को ग्लोब दिखाऊंगा कि ग्लोब कैसा होता है। ठीक है, फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम पढ़ेंगे let us meet this people, कि कौन-कौन से एस्ट्रोनॉट्स जो हैं वो स्पेस में गए हैं उसके बारे में। Okay students, have a nice day.